छायावादी कवियों में महादेवी वर्मा का स्थान, इस विषय पर चर्चा करते हुए हम प्रवर्तक कवि, गद्य और पद्य पर समान अधिकार रखने वाले महाकवि प्रसाद पर विचार कर चुके और हमने देखा कि उन्होंने अपनी काव्यकृतियों के माध्यम से, अपनी नाट्य रचनाओं के माध्यम से, कहानी और औपन्यासिक रचनाओं के माध्यम से, काव्यकला और अन्य निबंध जैसी निबंध और आलोचना परक रचना के माध्यम से अपने बहुआयामी साहित्यिक व्यक्तित्व का परिचय विश्व जगत को दिया है। ऐसे महाकवि प्रसाद के नेतृत्व में छायावादी पूरे काव्य को, पूरे साहित्य को हम पल्लवित होते, पुष्पित होते और फलित होते हुए देख पाते हैं। उसी श्रृंखला में दूसरे महाकवि, दूसरे विद्रोही कवि और जिन्हें महाप्राण के नाम से भी जाना जाता है, ऐसे संघर्ष करने वाले और तमाम चुनौतियों, आपदाओं, विपदाओं पर विजय हासिल करने वाले महाकवि निराला इस श्रृंखला के दूसरे कवि हैं। Hindi साहित्य में आधुनिक युग के दिवाकर के रूप में, क्योंकि नाम यथा नाम तथा गुण, सूर्यकांत, सूर्य की कांति वाला व्यक्तित्व निराला का हमें दिखाई देता है। दिवाकर के रूप में उन्हें छायावादी कवियों में अपनी विशिष्ट पहचान बनाने का अवसर मिला और एक विशिष्ट अस्मिता के अधिकारी बनकर वो हमारे बीच अवतरित हुए। प्रसाद जी ने निराला के विषय में कहा भी है कि निराला Hindi साहित्य को ईश्वर की देन है। वस्तुतः ये प्रभु की कृपा, उस अदृश्य शक्ति की कृपा है कि ऐसे विराट, ऐसे विशाल व्यक्तित्व वाले, ऐसी विलक्षण प्रतिभा वाले रचनाकार का जन्म Hindi जगत में, Hindi साहित्य में हुआ है। निराला जो अठारह सौ सत्तानवे में जन्म लेते हैं, बसंत पंचमी के दिन, बसंत पंचमी को सारस्वत दिवस भी कहा जाता है। माँ सरस्वती का वह विशिष्ट दिवस कहलाता है। और वरदे वीणा वादिनी वरदे, इस कविता के, इस मंगलाचरण गीत के सर्जक निराला का जन्म बसंत पंचमी के दिन हुआ था। बंगाल में मेदिनीपुर ज़िले में उनकी पत्नी का नाम मनोहरा देवी था, पुत्री सरोज थी, जिसकी स्मृति में उन्होंने एक शोक गीत, एक विरह गीत लिखा है, जिसे सरोज स्मृति के नाम से भी जाना जाता है। निराला का साहित्यिक अवदान अतुलनीय है, विलक्षण है। वो छंदबद्ध कविता भी करते हैं और छंद मुक्त कविता के जनक बनकर भी हमारे समक्ष आते हैं। ये वही निराला है जो तोड़ो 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 कारा, पत्थर से निकले फिर जलधारा, इस तरह की कविता का सृजन करते हुए कविता को छंदों से मुक्त, छंद के बंधनों से मुक्त करने का संकल्प लेते हैं। आधुनिक Hindi साहित्य के प्रथम शोक गीत सृष्टा के रूप में हम उन्हें जानते हैं। वो एक अच्छे कवि, एक अच्छे गद्यकार, एक अच्छे समालोचक, चिंतक, विचारक तो थे ही, वो एक अच्छे संपादक भी थे। मतवाला नामक पत्रिका का संपादन उन्होंने बहुत ही कुशलता के साथ किया था और उस पत्रिका को Hindi पत्रकारिता की दुनिया में लोकप्रिय बना दिया था। सन 1961 में निराला जी हमारे बीच नहीं रहे और कहा जा सकता है कि निराला की कालजयी साहित्यिक रचनाओं का, कृतियों का कोई विकल्प हमें किसी विश्व की किसी धरा पर, साहित्यिक धरा पर दिखाई नहीं देता। वो दुर्लभ व्यक्तित्व थे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य में छायावादी काव्य चेतना, छायावादी बोध, कविता का जो बोध है वह तो शिखर पर था ही। प्रगतिशील तत्व और चेतना के बिंदु भी आद्योपांत उनकी कविता में विद्यमान रहते हैं। यह तत्व निराला वांग्मय में रूढ़िवाद, ब्रिटिश शासन की दमन नीतियाँ, अछूत प्रथा, जातिवाद, सांप्रदायिकता के प्रखर विरोध के रूप में वो बार बार अपनी कविता, अपने गद्य, अपनी गद्य पद्य रचनाओं के साथ उपस्थित होते हैं। निराला के काव्य की प्रगतिशील चेतना के बहुत से उद्घाटक बिंदु हमारे सामने उभर कर आते हैं। उनकी काव्य कृतियों में जो बहुत चर्चित, बहुत प्रसिद्ध काव्यकृतियां रही हैं, जिन्होंने निराला को एक विशिष्ट पहचान दी है, अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, अणिमा, बेला, नए पत्ते, आराधना, गीत गुंज, सांध्य काकली, अपरा आदि। निराला के समग्र काव्य को देखें, चाहे वो छायावादी युगीन कविता हो, प्रगतिवादी, प्रगतिशील कविता हो, उनमें हम देख सकते हैं कि वो चेतना के जिन बिंदुओं को उजागर करते हैं, उसमें तमाम तरह की सामाजिक रूढ़ियों के प्रति, विद्रूपताओं के प्रति एक आक्रोश का स्वर हमें दिखाई देता है। उन्होंने समय समय पर समाज में जिस तरह की असामाजिकता को देखा, जिस तरह की अनीतियों को देखा, उनके विरुद्ध बहुत ही बेबाकी से, निडरता से अपने स्वर को प्रखर किया, बुलंद किया। प्रगतिशील कवि निराला वस्तुतः क्रांतिकारी प्रकृति के कवि थे। पुरातनता के रूढ़िग्रस्त प्रतिमानों का उन्होंने जमकर विरोध भी किया। छोड़ छोड़ दे शंकाएं कि निर्झर गर्जित वीर, उठा केवल निर्मल निर्घोष, देख सामने बना अचल उपलों को उत्पल धीरा प्रा, प्राप्त कर फिर नीरव संतोष। वो यथार्थवादी स्वर को भी मुखर करते हैं। उनकी प्रगतिशील काव्य में कल्पना के बरक्स यथार्थवाद का स्वर अधिक प्रबल दिखाई देता है। निराला की दान कविता में सामाजिक यथार्थ का चित्रण अत्यधिक प्रबल रूप में उपलब्ध होता है। द्विज राम भक्त भक्ति की आश, भजते शिव को बारहों मास, कर रामायण का पारायण, अपने ही श्रीमन नारायण। इसी तरह सामाजिक प्रगतिशीलता की बात भी उनकी कविता में दिखाई देती है। वे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला प्रयोगवादी कवि के रूप में उभर कर आते हैं। वे पक्षधरता के रूप में सामने आकर जब प्रकट होते हैं तो स्पष्ट लिखते भी हैं, भेद कुल खुल जाए वह सूरत हमारे दिल में है, देश को मिल जाए वो पूंजी हमारे मिल में है। इसी तरह साम्यवादी दृष्टिकोण निराला के प्रगतिशील काव्य में सामाजिक व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था को वो साम्यवादी चश्मे से प्रस्तुत किया गया। उसमें दीनहीन और वंचितों की समस्याओं को प्रखर रूप से निराला उठाते चलते हैं।
यहाँ कभी मत आना, उत्पीड़न का राज्य दुख ही सुख, वहाँ यहाँ है सदा उठाना, क्रूर यहाँ पर कहलाते हैं शूर, और हृदय पग शूर सदा ही, दुर्बल क्रूर, स्वार्थ सदा रहता परार्थ से दूर। नारी स्वातंत्र की पुकार भी उनकी कविताओं में, उनके गद्य में स्पष्ट दिखाई देती है। वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। इस तरह की कविताओं से निराला की स्त्री दृष्टि का हमें बोध होता है। इसलिए आर्थिक अभाव से ग्रस्त वंचितों के प्रति, चाहे वो भिक्षुक हो, तोड़ती पत्थर हो, वो इस तरह के तमाम भावों को हमारे सामने प्रकट करते चलते हैं। तो हम देख सकते हैं कि निराला भी छायावादी कवि होते हुए प्रगतिवादी चेतना का भी बिगुल वो बजाते हैं। सुमित्रानंदन पंत, जो कि तीसरे प्रमुख आधार स्तंभ माने जाते हैं, उन्हें प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है। आधुनिक Hindi छायावादी कविता के जो प्रतिनिधि कवि हैं, श्रेष्ठ कवि हैं, उनमें उनका स्थान असंदिग्ध दिखाई देता है। छायावादी चतुष्ट के कवियों में सुमित्रानंदन पंत का रचना काल सबसे अधिक विस्तृत रचना काल रहा है, जो लगभग छह दशक अर्थात साठ वर्ष तक का दिखाई देता है। प्रकृति, जीवन, मनुष्य का यथार्थ रिश्ता पंत के काव्य में हमें स्पष्ट दिखाई देता है। पंत जी 20 मई 1900 को जन्म लेते हैं। कौसानी अल्मोड़ा में उनका जन्म हुआ, उत्तराखंड में। माता सरस्वती देवी, पिता गंगा दत्त पंत और 28 सितंबर 1977 को इलाहाबाद में उनका शरीर शांत होता है। इस तरह हम देख सकते हैं कि 77 वर्ष की आयु उन्होंने पाई। बहुत से सम्मान, जिसमें पद्म भूषण, ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, ये भी उन्हें समय समय पर मिलते रहे। प्रकृति के सुकुमार, चेतक या चितेरे कवि के रूप में पंत का हम स्थान देखते हैं और समुद्र तल से साढ़े सात हजार फीट ऊपर अल्मोड़ा में, जो कि बत्तीस किलोमीटर की दूरी पर जहां कौसानी गांव स्थापित है, वहां उनका जन्म हुआ था। परिवेश का, प्रकृति का, उसके आंगन का प्रभाव उनकी कविताओं पर दिखाई देता है। उन्हें अपनी, उन पंत की जो माँ थी, उन्होंने अपनी मूर्छित अवस्था में उसे, उन्हें जन्म दिया था। स्वयं सदा के लिए पंच तत्वों में विलीन हो जाने वाली माता को कवि ने देखा भी नहीं। इसलिए मातृ चेतना शिशु को दे प्राणों का संबल, उसका उल्लेख भी वो कविता में करते हैं। इस तरह हम कौसाम, कौसानी की ममतामयी समदृष्टि, उस प्रकृति के आंगन में प्रकृति के गोद में जन्मे पंत की कविताओं और गद्य में स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। उन्होंने जिस तरह की भावना को अपने साहित्य में पिरोया है, वह वास्तव में विलक्षण है। पंत के लिए प्रकृति ही माँ है, प्रकृति ही पिता है। भाई, सखा, शिक्षक, प्रेयसी, सब कुछ उन्हें प्रकृति में ही दिखाई देता है। इसलिए वो कहते भी हैं, माँ से बढ़कर रही धात्री, तू बचपन में मेरे हित, धात्री कथा रूपक भार, तूने किया जनक बन पोषण, मात्रहीन बालक के सिर पर। वरद हस्त धर गोपन। पंत के वंश में शास्त्रज्ञ, विद्वान, सेनाध्यक्ष, ज्योतिष, वैद्य, ये तमाम तरह के लोग, कवि आदि विद्यमान थे। उनके पिता पुरुषोत्तम दास अपनी वीरता के लिए प्रसिद्ध थे। दादा मदन नारायण उनके पास साठ गांव साठ गांव थे और वो संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। इस तरह सारस्वत कृपा उन्हें आनुवंशिक रूप से विरासत में प्राप्त हुई थी। अंग्रेजी और संस्कृत उन्हें परिवार से प्राप्त हुई थी। पंत अपने माता पिता की आठवीं संतान थे और उनके तीन भाई हरदत्त, रघुवरदत्त और देवीदत्त, ये और चार बहनें बसंती, माधवी, रुक्मणी और गौरी थीं। पंत ने पांच वर्ष की अवस्था में गांव की पाठशाला कौसानी स्कूल से तीसरी कक्षा पास करके अपने पढ़ने के लिए भाई देवीदत्त के घर अल्मोड़ा जाकर आगे की पढ़ाई पूरी की। पंत इस तरह अल्मोड़ा में कम समय रहे। आगे की पढ़ाई मंजले भाई के साथ सन 1918 में बनारस जाकर पूरी की। हाई स्कूल की परीक्षा पास कर पंत ने 1919 में प्रयाग के मयोर सेंट्रल कॉलेज में इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण की। इस तरह प्रयाग पंत जी को सर्वाधिक अच्छा लगा, प्रिय लगा। वो रामचंद्र टंडन, परशुराम चतुर्वेदी, जस्टिस कैलाशनाथ, बाबूराम सक्सेना, धीरेन्द्र वर्मा, अवधेश प्रताप सिंह, रघुवीर सहाय ऐसी हस्तियों के संपर्क में आए। काव्य रचना का जो बीज सुमित्रानंदन पंत के हृदय में अल्मोड़ा में प्रस्फुटित हुआ था, बनारस में उसमें अंकुर फूटे और प्रयोग धीरे धीरे पुष्पित पल्लवित होते दिखाई देने लगे। वीणा, ग्रंथि, प्रथम रश्मि, चयनित अंश, प्रकृति दर्शन, पल्लव जिसमें पूर्व संधि, मोह, मौन निमंत्रण, पर्वत प्रदेश, परिवर्तन, आंसू, बादल, इस तरह की बहुत सारी कविताओं का संग्रह हम उस ग्रंथ में देख सकते हैं। गुंजन में गुंजन तपरे मधुर मधुर मन, मैं नहीं चाहता चिर सुख, भावी पत्नी के प्रति इसी तरह ज्योतिमय जीवन, नौका विहार, अनजान, एक तारा, तेरा कैसा गान। इसी तरह युगपथ नामक जो संग्रह है उसमें द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र, बांसों का झुरमुट, ताज, मानव, संधवा, भारत गीत, युगवाणी में नवदृष्टि, पुण्य प्रसून, गंगा की साँझ, गंगा का प्रभात, युग संघर्ष, स्वर्ण किरण में रजनातप, स्वर्ण निर्झर, हिमाद्रि और समुद्र, कौवे के प्रति गीत विहग, इस तरह की बहुत सी कविताएँ हमें संग्रहित की गई मिलती हैं। स्वर्ण धूलि में स्वर्ण धूलि के अतिरिक्त ज्योति वृषभ, जन्मभूमि, प्रच्छन्न मन, चौथी भूख, मर्म कथा, लोक सत्य, उत्तरा में युग छाया, युग संघर्ष, मेघों के पर्वत, नव पावक और काव्य चेतना, जागरण गान, रूपांतर। इसी तरह अतिमा में नव अरुणोदय, गीतों का दर्पण, आह्वान, वाणी अंतर्ध्वनि, विकास क्षेत्र भारत माता, घोंगे शंख, कृतज्ञता। इसी तरह से कला और बूढ़ा चाँद में बूढ़ा चाँद, धेनुए, गीत खग, वरदान, सिंधु मंथन और लोकायतन में पूर्व स्मृति, किरण वीणा में वंश विहंगिनी, लक्ष्य, सूर्योदय और पो फटने से पहले इसके अंतर्गत अंधकार, प्रीति चंदिरा, माँ धरती, प्रेमा, जन्म दिवस, दारुण रण, कवि आदि। और स्वर्णिम रथ चक्र में उच्छ्वास, छाया, हिमाद्रि, बुद्धि के प्रति अशोक के वन, आँसू आदि देखने को मिलती हैं। पतझड़ भी उनकी एक रचना है जिसमें एक भाव क्रांति, पवन पुत्र, तारा चिंतन गीत दूत, भाव क्रांति, चारवाक, सौंदर्य भैरवी, गीतों का स्रोत आदि। गीत हंस में गीतकार बन सका न युग का, धरती के खूंटे से आँख मूंदता अब मैं वन्य विहग। काव्य प्रेरणा, कर्म प्रेरणा, यह सृष्ट सांस लेती और अहरह, अब भी व्यक्तिमुख मन मैं जनभू का कवि हूँ। शंख ध्वनि में संक्रांति, अति यांत्रिकता, भारत भू नवचेतन, निघोष क्रांति युग, इस तरह की बहुत सी कविताएँ पंत को ख्याति दिलाने में आगे रही हैं। आस्था में भगवत दृष्टा होते कवि, भूत भविष्यत का समर स्थल और रुद्र मन्यु अब टूट रहा, ओ मानव मन। इसी तरह भगवान जब मैं सत्यकाम जिज्ञासा, गीत अगीत, इसमें आज चेतना चलती भू पर, मुझे ज्ञात है, मुझे शांत रहने दो, और संक्रांति, मुक्ताभ, सौवर्ण, रजत शिखर, ये सब हम देख सकते हैं कि पंत की कविताओं में पल्लव की भूमिका ने पंत को Hindi जगत में बहुत ख्याति दिलवाई। उनका भाषा पर जो अधिकार था, खड़ी बोली पर, वह वास्तव में विलक्षण बनकर हमारे सामने आता है। तो ऐसी छायावादी काव्यधारा में चौथी आधार स्तंभ महादेवी वर्मा है और महादेवी वर्मा का स्थान भी विलक्षण है। इन तीन महाकवियों के सामने वो अकेली महादेवी दिखाई देती हैं। महादेवी छायावाद युग की ऐसी कवयित्री हैं जो काव्य की दृष्टि से अपनी पीड़ा में समस्त विश्व की पीड़ा का अनुभव करती हैं और करना चाहती हैं। दीपशिखा में उनकी पीड़ा व्यक्त भी होती है। महादेवी वर्मा के अनुसार मैं अपने को जलाकर संपूर्ण संसार को आलोकित करना चाहती हूँ। उनकी दृष्टि से संसार अंधकार में है। कहने का तात्पर्य है कि वह समाज को मानवतावादी दृष्टि और लोक कल्याण की भावना से आप्लावित करना चाहती हैं। वे छायावादी काव्य के अंतर्गत स्वानुभूतिपूर्ण अभिव्यक्ति तथा विभिन्न विषयों में संबंधित भावों के लिए नवीन अभिव्यंजना की पद्धति को स्वीकार करती हैं। महादेवी का कथन है कि इस व्यक्ति प्रधान युग में व्यक्ति के सुख दुख अपनी अभिव्यक्ति के लिए आकुल थे। छायावादी काव्य स्वानुभूति प्रधान होने के कारण वैयक्तिक उल्लास विषाद की अभिव्यक्ति का सफल माध्यम बन सका। वास्तव में इस युग के कवियों ने अपने व्यक्तिगत सुख और दुख की अनुभूतियों को सार्वभौमिक बनाया। पीड़ा में तुझको ढूंढा और तुझ में ढूंढी पीड़ा, इस तरह की भावना उनकी कविताओं में हमें दिखाई देती है। मुख्य रूप से वेदना की कवित्री के रूप में हम उन्हें देखते हैं। उनकी कविताओं में प्रेम की पीड़ा, प्रियतम से मिलन की अतुल इच्छा शक्ति, उनकी अधिकांश कविताओं में अलौकिक प्रेम, रहस्यवाद आदि को भी देखा जाता है। वो रहस्यवाद में कबीर की रहस्यवादी चेतना से अलग अपने को नीर भरी दुख की बदली के रूप में दिखाती हैं। आधुनिक युग की मीरा के रूप में महादेवी वर्मा को छायावाद की प्रतिनिधि कवित्री के रूप में जाना जाता है। अपनी मार्मिकता, आत्मीयता, चित्रात्मकता के कारण उनका काव्य आधुनिक Hindi साहित्य की अमूल्य निधि बनकर आता है। उनका उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में जन्म हुआ। माता हेमरानी देवी, गोविंद प्रसाद वर्मा पिता थे, श्री स्वरूप नारायण वर्मा उनके पति थे और इस तरह से उन्होंने एक संपन्न परिवार में जन्म लिया था। वो माता पिता की पहली संतान थी। उनका जन्म बड़ी प्रतिज्ञा प्रार्थना से हुआ था। कुलदेवी दुर्गा का विशेष अनुग्रह, विशेष कृपा उनके परिवार पर रही थी, तभी उनका नाम भी महादेवी रखा गया था। उनकी साहित्यिक शैक्षिक यात्रा बहुत ही स्वर्णिम यात्रा रही है। पद्म भूषण उन्हें उनकी रचनाओं पर दिया गया था। उन्हें उत्तर प्रदेश Hindi संस्थान का भारत भारती सम्मान भी दिया गया था। नीरजा में सेकसर, सेक्सरिया पुरस्कार उन्हें दिया गया। भारतीय ज्ञानपीठ के संचालकों ने थोड़ा विलंब से ही सही, लेकिन उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया था। इस तरह निहार, सांध्यगीत, प्रथम आयाम, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएँ, रश्मि, दीपशिखा, सप्तपर्णा, ऐसी पथ के साथी, मेरा परिवार, ऐसी बहुत सारी रचनाएँ हैं। श्रृंखला की कड़ियाँ, ये संभाषण, साहित्यकार की आस्था और संकल्पिता, हिमालय, क्षणदा, चाँद, साहित्यकार, संपादन भी किया, निबंध भी लिखे और समालोचना भी की। कह सकते हैं आचार्य शुक्ल ने यह लिखा भी कि छायावाद का केवल पहला अर्थात मूल अर्थ लिखकर तो Hindi काव्य क्षेत्र में चलने वाली सुश्री महादेवी वर्मा ही हैं। इस तरह इस वेदना को लेकर उन्होंने हृदय की ऐसी अनुभूतियाँ हमारे समक्ष रखी जो लोकोत्तर हैं। कहाँ तक वे वास्तविक अनुभूतियाँ हैं और कहाँ तक अनुभूतियों की रमणीय कल्पना, यह नहीं कहा जा सकता। लेकिन छायावादी काव्य में महादेवी वर्मा का स्थान विलक्षण है और एक अज्ञात प्रियतम के लिए वेदना लिए हुए उनके हृदय के जो भाव उद्घाटित होते हैं, वो वास्तव में Hindi जगत के लिए एक विलक्षण उपलब्धि है। इसीलिए हम महादेवी को छायावाद की मुख्य आधार स्तंभ के रूप में देखते और समझते हैं। उनका गीत काव्य विलक्षण है, उनकी विरहानुभूति अद्भुत है, उनकी भाषा बहुत ही परिनिष्ठित, मर्यादित है और बहुत से समालोचकों ने डॉक्टर नगेंद्र जैसे Hindi के बड़े प्रतिष्ठित आचार्य ने भी महादेवी वर्मा और उनके काव्य की मुक्त कंठ से प्रशंसा की है। उनकी कविता में उन्हें जिज्ञासा, व्यथा, आध्यात्मिकता, इनका एक सम्मिश्रण रूप दिखाई देता है। मित्रों, इस दृष्टि से हम देख सकते हैं कि महादेवी वास्तव में एक बहुत बड़ी विराट कवित्री के रूप में, विश्व फलक पर आच्छादित होने वाली कवित्री के रूप में हमारे बीच आती हैं। इस विषय को यहीं विराम देते हैं। अगली बार अगले विषय के साथ, नए विषय के साथ आपके बीच उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।